नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news, मैं हूं आपके साथ मेघा। कांग्रेसी खेमे से अगर एक के बाद एक बवाल, तनाव, तकरार और टकराव की खबरें आ रही हैं, कांग्रेसी खेमे में जो आग लगी है, इस आग की गरमाइश का एहसास अब भारतीय जनता पार्टी को भी होगा। अब इस तनाव की परछाई थोड़ी सी ही सही, लेकिन भारतीय जनता पार्टी पर भी पड़ेगी, क्योंकि अब हलचल इस पार्टी में मचनी शुरू हो चुकी है। क्योंकि अगर हलचल ना मची होती तो यहां पर मेनका गांधी और smriti irani के बीच तकरार की खबरें सामने नहीं आती। जैसा कि आप सब जानते हैं, गांधी परिवार के साथ अगर मुकाबला करना है तो सामने गांधी को खड़ा कर दो। ये राजनीति कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी में दिखाई पड़ी है। शायद इसीलिए सुल्तानपुर की जमीन पर चाची मेनका के खिलाफ प्रचार करने के लिए rahul gandhi पहुंचे थे, जब यहां पर उन्हें अपने प्रत्याशी संजय सिंह का प्रचार करना था। और जब लड़ाई गांधी वर्सेस गांधी की हो तो जनता की उत्सुकता का लेवल भी बढ़ जाता है। लेकिन अब शायद भारतीय जनता पार्टी को गांधी वर्सेस गांधी की लड़ाई करवाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास rahul gandhi और प्रियंका गांधी की राजनीति का तोड़ एक और आ गया है और ये तोड़ मिला है, ये विकल्प आया है smriti irani के रूप में। जी हाँ, smriti irani जिन्हें कहा जाता है भारतीय जनता पार्टी की झांसी की रानी, वो झांसी की रानी जिसने अमेठी के जमी पर कांग्रेस के गढ़ अमेठी में यहां कांग्रेस अध्यक्ष rahul gandhi को ही हरा दिया। smriti irani की जीत को लेकर इतने ज्यादा चर्चे हुए कि smriti irani पूरी तरह से पार्टी में मेनका गांधी की जगह ले चुकी हैं। ना सिर्फ स्मृ-, smriti irani ने लोकसभा चुनाव 2019 के बाद मेनका गांधी के मंत्रालय को अपने हाथ में लिया है, बल्कि smriti irani पार्टी में मेनका गांधी की जगह लेती हुई भी देखी जा रही हैं। अब तक सोचकर देखिए जरा, मेनका गांधी का मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्री, जो मेनका गांधी 2014 से लेकर 2019 तक रही, मेनका गांधी के बाद चर्चे थे कि ये मंत्रालय उनके बेटे को दिया जाएगा। मेनका गांधी के बाद उनके बेटे वरुण गांधी को ये पद सौंपा जाएगा। लेकिन मेहरबान यहां पर हो गई smriti irani पर भारतीय जनता पार्टी। मेनका गांधी को कर दिया साइड और ये मंत्रिमंडल ले जाकर दे दिया, ये मंत्रालय दे दिया smriti irani को। smriti irani और मेनका गांधी, इनके मंत्रालय में ये जो फेरबदल हुआ, इसने जनता को भी चौंकाया और जनता ने सवाल उठाए। जनता ने ये सवाल उठाया कि ये क्या आप smriti irani पूरी तरह से पार्टी में मेनका गांधी की जगह ले लेंगी? क्या भारतीय जनता पार्टी अब मेनका गांधी की जगह rahul gandhi प्रियंका गांधी का मुकाबला smriti irani के चेहरे के साथ करेगी? आसार इसके भी दिखाई पड़ रहे थे और जब इन खबरों ने जोर पकड़ा, केंद्रीय मंत्री smriti irani पहुंच गई maneka gandhi के पास। जी हां, maneka gandhi से मिलने पहुंची हैं smriti irani और maneka gandhi से मिलने की एक तस्वीर उन्होंने अपने Twitter हैंडल पर साझा करते हुए मेनका का आभार व्यक्त किया है। maneka gandhi से कहा है, maneka gandhi को लेकर कैप्शन में smriti irani लिखती हैं, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय से जुड़ी जो आपने मुझे जानकारियां दी, जो रास्ता मुझे दिखाया, उसके लिए धन्यवाद। रास्ता maneka gandhi ने महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के लिए smriti irani को दिखाया और smriti irani फिलहाल मेनका को पार्टी से साइड कर देने का रास्ता दिखा चुकी हैं। हालांकि ये राजनीति है और राजनीति में ऐसा होना कुछ नया नहीं है। राजनीति में पद को लेकर मनमुटाव होते हैं, यहाँ रंजिशें होती हैं, यहाँ चालें चली जाती हैं, यहाँ खेल खेले जाते हैं और ऐसा ही खेल भारतीय जनता पार्टी ने खेला है। भारतीय जनता पार्टी अगर औरों पर इल्जामात लगाती है खेल खेलने का, तो इस पार्टी को खुद भी मानना पड़ेगा कि खेल इस पार्टी ने भी खेला है। जब तक गांधी वर्सेस गांधी की लड़ाई से जनता को अपने साथ जोड़ के रखना था, तब तक maneka gandhi को यहां केंद्रीय मंत्री बनाकर रखा और जब, जब जनता के बीच smriti irani को लेकर विश्वसनीयता बढ़ गई तो पार्टी ने maneka gandhi, वरुण गांधी को साइड करके smriti irani को एक ऐसा मंत्रालय दिया है जिसकी पहचान maneka gandhi के तौर पर पहले थी, क्योंकि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के लिए maneka gandhi ने काम किया है। अब ये मोदी सरकार का फेरबदल यहां पार्टी की राजनीति को कितना बदलता है, ये देखने वाली बात होगी। हालांकि इसका एक रूप ये भी निकलकर सामने आ सकता है कि अब बड़बोले नेताओं को भारतीय जनता पार्टी जरा भी आगे नहीं बढ़ाना चाहती। लोकसभा चुनाव 2019 में सुल्तानपुर के मुस्लिमों को लेकर maneka gandhi के बेतुके बयान ने विवाद भी जन्मा और यहां चुनाव आयोग ने इन पर रोक भी लगाई, इनके प्रचार पर कुछ घंटों की। और इस तरह की तमाम खबरों के बीच हो सकता है कि smriti irani को maneka gandhi की जगह पार्टी में जगह देकर भारतीय जनता पार्टी ने मेनका को सबक सिखाने की कोशिश की हो। कुछ भी हो सकता है। When it comes to politics, nothing is impossible. Nothing is impossible के साथ इस पेशकश को यहीं पर रोकने का वक्त आ गया है। सवाल ये है कि अब आगे क्या होगा। औरों पर इल्जाम लगाने वाली क्या भारतीय जनता पार्टी खुद भी कुछ वैसा ही कर जाएगी? क्या नया विकल्प मिलते ही पुरानों को भूल जाएगी? इन तमाम सवालों के जवाब आपके जहन में क्या आते हैं, नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, रहिए अपडेटेड।